जय शनिदेव मित्रों, मैं Sachin Sharma आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं और शनिदेव से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी लोगों को अपना आशीर्वाद प्रदान करें और आप सभी लोगों की मनोकामना पूर्ण करें। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स का धन्यवाद करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोगों का सपोर्ट मुझे ऐसे ही मिलता रहेगा। इस वर्ष से मैं आपके लिए कुछ और नए सेक्शन अपने वीडियो में लेकर आया हूं जिससे आपको कुछ और लाभ मिल सकेगा। यदि आप मेरे वीडियोस को अधिक से अधिक लाइक करते हैं और यदि धनु लगन की इस वीडियो पर मुझे सबसे अधिक लाइक्स मिलेंगे तो अगले महीने आपका वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा और उसके बाद ही दूसरे लगन राशियों का वीडियो अपलोड किया जाएगा। तो यदि आप अपना वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं और अपने प्रश्नों के उत्तर कमेंट सेक्शन में सबसे पहले चाहते हैं तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें जिससे आपको भी लाभ हो सके और अधिक से अधिक लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। धनु लगन के जातकों के लिए वर्ष 2022 कैसा रहेगा, अब ये वीडियो मेरे चैनल पर उपलब्ध है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। देखिए, इस वीडियो के अलग-अलग सेक्शन में हम चर्चा करेंगे आपके कैरियर संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा, आपके फाइनेंस संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा, आपके रोमांस संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा, आपके फैमिली संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा, आपके स्वास्थ्य संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा, आपको किस रंग के वस्त्र किस दिन पहनने से लाभ हो सकता है और किस दिन आपको किस रंग के वस्त्र नहीं पहनने हैं। और अंत में हम चर्चा करेंगे उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें जनवरी के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। तो यदि आपकी कुंडली के प्रथम भाव में 9 नंबर लिखा है और उसके साथ उसी भाव में एल ए लिखा है जैसे कि आप देख रहे हैं, और यदि आप अपनी कुंडली हिंदी में देख रहे हैं तो वहां प्रथम भाव में एल ए के स्थान पर हिंदी में ल लिखा होगा। तो यह मासिक राशिफल जनवरी 2022 आपके लिए है। बाकी सभी लगन के लिए आप मेरे दूसरे वीडियो देख सकते हैं। इस महीने में सूर्यदेव का और मंगलदेव का बहुत ही महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन है, तो इन राशि परिवर्तन का आपके कैरियर पर, आपके पारिवारिक जीवन पर, आपके स्वास्थ्य पर, आपके फाइनेंसेस पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इन सभी विषयों पर भी डिटेल में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सर्वप्रथम बात करते हैं आपके कैरियर संबंधित जनवरी का महीना अर्थात वर्ष 2022 का पहला महीना आप लोगों के कैरियर संबंधित कैसा रहेगा। वर्तमान समय में मंगलदेव और केतु की युति आपकी कुंडली के 12वें भाव में है। सूर्यदेव और शुक्रदेव की युति आपकी कुंडली के प्रथम भाव में है। राहु आपकी कुंडली के छठे भाव में है। शनिदेव और बुध की युति आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है। गुरु आपकी कुंडली के तीसरे भाव में है। तो चलिए चर्चा करते हैं कि इन सभी ग्रहों का आपके कैरियर पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। वर्तमान समय में अर्थात 1 से 15 जनवरी तक का समय में सूर्यदेव और शुक्र की युति आपकी कुंडली के लगन भाव में है। सूर्यदेव आपकी कुंडली के भाग्य भाव के स्वामी हैं। सूर्यदेव का प्रथम भाव में होना आपके कॉन्फिडेंस में, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि करेगा। आपकी सोच में स्थिरता आ सकती है। यहाँ पर आपकी आत्मशक्ति बढ़ेगी, आपके निर्णय लेने की क्षमता में विकास होगा। आप यदि नौकरी बदलने का प्लान कर रहे हैं, विचार कर रहे हैं, तो यह समय कुछ सकारात्मक फल आपको दे सकता है। जो लोग पब्लिक डीलिंग जैसे कार्यों में हैं, ऐसे जातकों को यहाँ अत्यंत शुभ फल देखने को मिल सकते हैं। इस समय में आपकी सीनियर ऑफिशियल्स के साथ जान पहचान बढ़ सकती है, जिससे आपको आने वाले समय में आपके कार्य संबंधित लाभ भी मिलने की संभावना बनती है। जो लोग राजनीति में हैं, जो लोग पब्लिक डीलिंग जैसे कार्यों में हैं, ऐसे जातकों को भी यहाँ अत्यंत शुभ फल मिलने की संभावना बनती है। जो लोग सरकारी नौकरी में हैं, उनका तनाव यहाँ दूर होता दिखाई देगा। मान लीजिए यदि आपका नौकरी को लेकर किसी प्रकार का कोई तनाव पिछले कुछ समय से चल रहा था तो वो यहाँ दूर होता दिखाई देगा। जो लोग पार्टनरशिप बिजनेस में हैं, उन्हें यहाँ थोड़ा सावधान रहना होगा। आपका तनाव आपके पार्टनरशिप बिजनेस को लेकर थोड़ा बढ़ सकता है। आपके आपसी मतभेद आपके पार्टनर्स के साथ बढ़ने की संभावना यहाँ बनती है, थोड़ा सतर्क रहें। सूर्यदेव का प्रथम भाव में होना, इसका आपके पारिवारिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इस पर हम अपने फैमिली रिलेटेड सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। वर्तमान समय में मंगलदेव आपकी कुंडली के बारहवें भाव में है। इस समय में किसी प्रकार का अकस्मात लाभ आपको विदेश से संबंधित किसी कार्य में मिल सकता है। यदि आपको वीजा संबंधित किसी कार्य में अड़चने आ रही थी, किसी प्रकार की बाधाएं चल रही थी, तो वो समस्याएं यहाँ पर दूर होती दिखाई देंगी। आपको सकारात्मक फल मिलने की संभावना यहाँ बनती है। इस समय बारहवें भाव का स्वामी आपकी कुंडली के बारहवें भाव में होगा, जिसके कारण यहाँ पर आपका किसी प्रकार का रुका हुआ कार्य अकस्मात प्रारंभ हो सकता है। आपको कुछ स्रोतों से कुछ धन लाभ हो सकता है जिसकी कल्पना आपने ना की हो। हो सकता है आपको किसी प्रकार का अकस्मात लाभ आपके बिजनेस में हो, हो सकता है आपकी नौकरी को लेकर कोई इंटरव्यू आपने पिछले कुछ समय में दिया हो जिसमें आपको किसी प्रकार के सकारात्मक फल की अपेक्षा थोड़ी कम हो, तो इस प्रकार की परिस्थितियों में आपको कुछ अकस्मात सकारात्मक फल देखने को मिल सकते हैं। जो लोग शेयर ट्रेडिंग में हैं, किसी प्रकार का सकारात्मक फल आपको मिलने की संभावना भी यहाँ बनती है। इस समय में किसी प्रकार के कंपटीशन में सफलता मिलने के चांसेस आपके प्रबल हो जाते हैं। इस समय केतु और मंगल की युति आपकी कुंडली के बारहवें भाव में है, तो यदि आप वाहन चलाते हैं तो इस समय बहुत अधिक सतर्क रहना होगा। किसी भी प्रकार का मानसिक तनाव आपका बढ़ सकता है। आप किसी प्रकार के लड़ाई झगड़े से स्वयं को थोड़ा दूर रखें, अन्यथा ये समय आपको कानूनी समस्या में डाल सकता है। आपके स्वास्थ्य पर मंगलदेव और केतु की इस युति का क्या प्रभाव पड़ सकता है, कैसे आपको इस युति के नकारात्मक प्रभावों से बचना है, इस पर हम अपने स्वास्थ्य संबंधी सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। वर्तमान समय में शनिदेव स्वराशि होकर आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है। शनिदेव का दूसरे भाव में होना आपको किसी प्रकार का मानसिक तनाव थोड़ा दे सकता है, आपको थोड़ा आलसी भी बना सकता है। आप समाज से, अपनी फैमिली से, अपने कुटुंब से भी धीरे-धीरे दूर हो सकते हैं। आपका इंटरेस्ट अपनी फैमिली में थोड़ा कम होता दिखाई देगा। आपको अपने कार्य में अधिक रुचि रहेगी और आपको अपने वर्क लाइफ को बैलेंस करने में भी थोड़ी समस्या आ सकती है।
दूसरे भाव में शनि आपको काला जादू, रिसर्च अर्थात शोध, जासूसी, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट ऐसे कार्यों की तरफ भी अधिक आकर्षित कर सकता है। इसका आपके स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने स्वास्थ्य संबंधी सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। यहाँ पर ऐसे जातकों को कुछ लाभ मिल सकता है जो लोग रिसर्च अर्थात शोध के कार्यों में जुड़े हैं, जो लोग सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के कार्य से जुड़े हैं, जो लोग कृषि जैसे कार्य से भी जुड़े हैं, ऐसे जातकों को यहाँ लाभ मिलने की संभावना बनती है। वर्तमान समय में शनिदेव आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है, आप शनिदेव के उपाय अवश्य करें। वर्तमान समय में गुरु आपकी कुंडली के तीसरे भाव में है। गुरु का तीसरे भाव में होना ऐसे जातकों को अपने पिता और अपने गुरुजनों का आदर सम्मान करना चाहिए और इस प्रकार के जातक अपने गुरुजनों का और अपने पिता का आदर सम्मान करते भी हैं। आप अपनी परंपरा और संस्कृति से जुड़े रहते हैं। जब गुरु आपकी कुंडली के तीसरे भाव में होता है तो ऐसे जातक अपनी परंपराओं से और अपनी संस्कृति से सदैव जुड़े रहते हैं और उनके लिए कुछ ना कुछ कार्य करने की क्षमता भी रखते हैं। आपका भाग्य आपका साथ देता है। आप यदि जीवन के किसी ऐसे मोड़ पर खड़े हैं जिस पर आपको ये समझ नहीं आ रहा कि अब क्या होगा, तो ऐसे समय में आपका भाग्य आपको कुछ ऐसा अवसर देता है कि आपका जीवन बदल जाता है। तो गुरु का तीसरे भाव में होना आपको भाग्यवान बनाता है। आपके रुके हुए कार्य पुनः प्रारंभ होने की संभावना यहाँ बनती है। आपका आत्मविश्वास बढ़ता दिखाई देगा। यहाँ पर यदि आप किसी प्रकार के धार्मिक और सामाजिक कार्यों से जुड़े हैं और यदि आप धार्मिक स्थलों के साथ जुड़कर किसी प्रकार का कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें भी आपको लाभ मिलने की संभावना बहुत अधिक है। आपको आने वाले समय में सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आने वाले समय में आपकी नौकरी को लेकर, आपके बिजनेस को लेकर छोटी बड़ी यात्राएं होने की संभावना भी बनती है। ये यात्राएं धार्मिक स्थलों पर होने की संभावना भी बनती है, जिसके कारण आपको कुछ समय पश्चात इन यात्राओं से लाभ मिलता दिखाई देगा। आप यदि अपने छोटे भाई बहनों के साथ किसी प्रकार का कोई बिजनेस चला रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलती दिखाई देगी। ऐसे किसी बिजनेस में आपको लाभ मिलने की संभावना अधिक बनती है। आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस अर्थात आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। यदि आप अपने आत्मविश्वास के कारण किसी नए प्रोजेक्ट को, किसी नए कार्य को आगे लेकर जाने में असमर्थ थे, आपका आत्मबल यहाँ बढ़ेगा। आप एक सकारात्मक ऊर्जा के साथ अपने कार्य को आगे लेकर जाएंगे, जिससे आने वाले समय में आपको बहुत ही शुभ फल देखने को मिलेंगे। 16 से 31 जनवरी तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। इस समय में मंगलदेव का गोचर आपकी कुंडली के बारहवें भाव से आपकी कुंडली के लगन भाव में है और सूर्यदेव का गोचर आपकी कुंडली के लगन भाव से आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है, जहां शनिदेव और बुध की युति है।
वर्तमान समय में मंगलदेव आपकी कुंडली के लगन भाव में है, जहां से मंगलदेव की दृष्टि आपकी कुंडली के सप्तम भाव पर, चौथे भाव पर और अष्टम भाव पर होगी। मंगलदेव आपकी कुंडली में पंचम भाव के स्वामी हैं, जिसके कारण ये आपके व्यवहार में बदलाव ला सकते हैं। आपको छोटी-छोटी बातों पर क्रोध भी आ सकता है। यहाँ पर आपकी सहन शक्ति कमजोर पड़ सकती है। जो लोग पार्टनरशिप बिजनेस में हैं उनके पार्टनरशिप बिजनेस में तनाव बहुत अधिक बढ़ सकता है, जिसके कारण आपके पार्टनरशिप बिजनेस में दरार भी आ सकती है। इस समय आपको बहुत अधिक संयम रखना होगा और किसी भी छोटी बात पर तुरंत प्रतिक्रिया ना दें, उस पर दो बार विचार करें। यहाँ पर ऐसे जातकों को कुछ शुभ फल मिल सकते हैं जो लोग स्पोर्ट्स में हैं, जो लोग आर्म्ड फोर्सेस में हैं, जो लोग किसी प्रकार के ऐसे कार्यों में हैं जहां आपको यात्राएं बहुत अधिक करनी पड़ती हैं। मंगलदेव का लगन भाव में होना, इसका आपके पारिवारिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इस पर हम अपने फैमिली रिलेटेड सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। इस समय सूर्यदेव आपकी कुंडली के दूसरे भाव में, सूर्यदेव का दूसरे भाव में होना आपको आपकी नौकरी को लेकर, आपके कैरियर को लेकर किसी प्रकार का मानसिक तनाव थोड़ा बढ़ा सकता है। आपके मन में एक प्रकार की चिंता का भाव भी बन सकता है। यदि आप नौकरी में प्रमोशन चाह रहे हैं या आपकी नौकरी में प्रमोशन होनी है तो उसमें भी किसी प्रकार की बाधाएं उत्पन्न होने की संभावना यहाँ बन सकती है, किसी प्रकार का विलंब हो सकता है। आप यदि किसी प्रकार का कोई फैमिली बिजनेस चला रहे हैं तो उसमें वृद्धि होने की संभावना है, परंतु उसमें आपको किसी प्रकार का तनाव भी देखने को मिल सकता है। आप थोड़ा सावधान रहें। अपने फैमिली बिजनेस के प्रति किसी प्रकार का कोई निर्णय आपने जल्दबाजी में नहीं लेना आपके लिए उचित रहेगा। इस समय आपके मन में एक अस्थिरता का भाव बन सकता है, आप में आत्मबल की कमी भी हो सकती है, जिसके कारण आपका मानसिक तनाव थोड़ा बढ़ सकता है। इस समय में जो लोग शोध जैसे कार्यों में हैं, जो लोग सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में हैं, जो लोग कृषि से जुड़े हैं, ऐसे जातकों को कुछ शुभ फल देखने को मिल सकते हैं। सूर्यदेव का दूसरे भाव में होना, इसका आपके स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इस पर हम अपने स्वास्थ्य संबंधित सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। तो ये था आपके कैरियर संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आपके स्वास्थ्य संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा। जनवरी का महीना आपके स्वास्थ्य को लेकर उतना सकारात्मक समय नहीं है, क्योंकि इस महीने में सूर्यदेव, शनिदेव और बुध की युति आपकी कुंडली के दूसरे भाव में होगी और मंगलदेव आपकी कुंडली के बारहवें भाव में होंगे, जिसके कारण यदि आपको आपके मस्तिष्क से संबंधित, पेट के निचले हिस्से से संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्या चल रही है तो वो यहाँ आपको अधिक परेशानी में डाल सकती है, जिसके कारण आपको नींद आने में भी समस्या हो सकती है। आप यदि वाहन चलाते हैं अथवा जिम करते हैं तो थोड़ा सावधान रहें। इस समय में किसी प्रकार की छोटी-मोटी चोट लगने की संभावना भी बनती है।
एक से पंद्रह जनवरी तक का समय आपकी नसों से संबंधित और रीढ़ की हड्डी से संबंधित भी किसी प्रकार की समस्या आपको दे सकता है। जो महिलाएं गर्भवती हैं उन्हें 15 जनवरी के बाद का समय थोड़ा सावधान रहना होगा। आप यहां किसी भी प्रकार का कोई ऐसा कार्य ना करें जिससे आपके स्वास्थ्य पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़े। 13 से 15 जनवरी और 18 से 21 जनवरी के बीच आपको मानसिक परेशानी बढ़ सकती है। आपको यहाँ नींद आने में समस्या उत्पन्न हो सकती है। आप मेडिटेशन अवश्य करें क्योंकि यहाँ पर आपकी बेचैनी बढ़ने की संभावना भी यहाँ बनती है। आपको क्या उपाय करने हैं मैंने उपाय सेक्शन में बताए हैं, आप वो अवश्य करें, आपको लाभ मिलेगा। तो ये था आपके स्वास्थ्य संबंध जनवरी का महीना कैसा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आपके फाइनेंस और वित्त संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा। एक से आठ जनवरी और बारह से सोलह जनवरी तक का समय आपको बहुत अधिक सतर्क रहना होगा। आपको आपके वित्त प्रबंधन में समस्या आ सकती है, आपके खर्चों में बढ़ोतरी होने की संभावना बनती है। आप यहाँ पर किसी भी प्रकार के व्यर्थ खर्चे से बचें, आपके लिए उपयुक्त रहेगा। यहाँ पर आपके खर्चे आपके स्वास्थ्य को लेकर भी हो सकते हैं, थोड़ा सतर्क रहें। परंतु 16 जनवरी के बाद का समय आपको आपके वित्त में थोड़ी राहत देगा, अर्थात आपकी मानसिक परेशानी आपके वित्त को लेकर समाप्त होती दिखाई देगी। 12 से 14 जनवरी और 21 से 23 जनवरी को आपको कहीं से अकस्मात धन लाभ हो सकता है। हो सकता है आपने पहले कहीं पर निवेश किया था और आपको वहां से रिटर्न नहीं मिल पा रहा था, तो वहां से रिटर्न मिलने की संभावना यहाँ बनती है। किसी प्रकार की प्रॉपर्टी से भी आपको धन लाभ हो सकता है। 25 से 28 जनवरी के बीच आपका मन भ्रमित हो सकता है। आप अपने फाइनेंस संबंधित किसी प्रकार का गलत निर्णय ले सकते हैं, जिसके कारण आपका मानसिक तनाव बढ़ सकता है। कहीं भी किसी प्रकार का कोई निवेश करने से पूर्व उस पर दो बार विचार करें। देखिए, यहाँ आपको किसी को पैसा उधार भी नहीं देना, इस बात का भी आपने विशेष ध्यान रखना है। तो ये था आपके फाइनेंस और वित्त संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आपके रोमांस और प्रेम संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा। जो लोग सिंगल हैं वो 20 से 23 जनवरी के बीच किसी प्रकार के रिलेशनशिप में, अर्थात आप किसी प्रकार के प्रेम संबंध में यहाँ पड़ सकते हैं। देखिए, जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए जनवरी का महीना उतने सकारात्मक फल नहीं देगा। आपको इस महीने में थोड़ा सावधान रहना होगा, आपको थोड़ा संयम रखना होगा। आप किसी भी बात पर क्रोधित हो सकते हैं, जिसके कारण आपका आपसी तनाव अधिक बढ़ सकता है। आपको अपने पार्टनर की बात को भी महत्वता देनी होगी, आपको थोड़ा संयम रखना होगा। यहाँ पर आपके व्यवहार में चिड़चिड़ापन भी बढ़ सकता है। तो ये था आपके रोमांस और प्रेम संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आपके परिवार संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा। जनवरी का महीना आपके वैवाहिक जीवन के लिए उतना सकारात्मक नहीं है, उतना उपयुक्त समय नहीं है।
आपको इस समय अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा, आपको थोड़ा संयम रखना होगा, क्योंकि इस समय में आपको छोटी-छोटी बातों पर क्रोध आ सकता है। आप किसी भी छोटी बात पर तुरंत प्रतिक्रिया दे सकते हैं, जिससे आपके वैवाहिक जीवन में तनाव बढ़ने की संभावना बनती है। थोड़ा संयम रखें और अपने जीवन साथी की बात को भी महत्वता दें, जिससे आपके रिश्तों में तनाव कम होगा और आपके घर में एक सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होगा। 18 जनवरी के बाद का समय आपके पिता के साथ तनाव की स्थिति बढ़ सकती है। ये तनाव आपके फैमिली बिजनेस को लेकर हो सकता है, ये तनाव आपके आपसी मतभेद के कारण हो सकता है, ये तनाव आपके पिता के स्वास्थ्य को लेकर भी हो सकता है। थोड़ा सतर्क रहे। इस महीने में आपके छोटे भाई बहनों के साथ रिश्ते मधुरमय रहेंगे, रिश्ते सुधरते दिखाई देंगे। तो ये था आपके फैमिली संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा। आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं किस दिन किस रंग का वस्त्र आपके लिए शुभ हो सकता है और किस दिन किस रंग का वस्त्र आपके लिए अशुभ हो सकता है। इस महीने में आप लाल रंग के वस्त्र और नारंगी रंग के वस्त्रों को ना धारण करें। इस रंग के वस्त्रों से थोड़ा दूर रहें, उनको ना धारण करें और यदि आपको धारण करना आवश्यक है तो कुछ समय के लिए थोड़ा कम करें। और आप यदि वाहन चलाते हैं तो लाल रंग के वस्त्रों को इस समय ना धारण करें। आप 13 से 15 जनवरी और 27 से 29 जनवरी के बीच हरे रंग के वस्त्रों को ना धारण करें, आपके लिए उचित रहेगा। आप यदि सफेद रंग के वस्त्र 8 से 10 जनवरी और 25 से 27 जनवरी को धारण करते हैं तो आपके लिए शुभ रह सकता है, आपके मन में शांति की अनुभूति दे सकता है। तो अब आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें जनवरी के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। आप 4 जनवरी को प्रातः सात बजकर दस मिनट पर सूर्यदेव को जल अर्पित करें और इस दिन आप गुड़ और रोटी गाय को अवश्य खिलाएं अथवा किसी गौशाला में दान करें। आप 6 जनवरी को प्रातः सात बजकर पंद्रह मिनट से शाम छह बजकर दस मिनट के बीच एक नारियल और एक नीले रंग का फूल बहते जल में प्रवाहित करें। आप प्रत्येक शनिवार को 5 रुपये अथवा 10 रुपये के सिक्के का दान किसी मंदिर में अथवा किसी गरीब को करें। आपने सिक्के का दान करना है, कागज के नोट का दान नहीं करना। आप अपने माथे पर हल्दी का तिलक अवश्य लगाकर रखें। आप रोज सूर्यास्त के बाद कुत्तों को अथवा मछलियों को भोजन अवश्य करवाएं। जिन जातकों का विवाह नहीं हो पा रहा है उन्हें 15 जनवरी और 30 जनवरी को प्रदोष व्रत करना है। इस दिन आप सूर्योदय होने से पूर्व उठे, स्नान करें, शिव मंदिर जाएं, वहां बैठकर आपने 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप आपने करना है। इस दिन आप शिव चालीसा पढ़ें, छोटी कन्याओं को भोजन खिलाएं, इससे आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। विवाह आदि में जो भी अड़चने आप फेस कर रहे हैं वो आपकी दूर होती दिखाई देंगी। तो ये थे वो महत्वपूर्ण उपाय जिन्हें जनवरी के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। तो ये था धनु लगन के जातकों के लिए जनवरी 2022 कैसा रहेगा। शनिदेव आप सभी लोगों पर अपना आशीर्वाद बनाकर रखें। धन्यवाद।